मेरी पैकिंग तो सारी हो गई है, एक बार मनोहर जी से बात कर लेती हूँ। हेलो।
हाँ हेलो, बोलो क्या बात है?
अरे बात तो कुछ नहीं है, ये कह रहे थे हम निकल रहे हैं अब यहाँ से घर से।
ठीक है निकलो।
क्यों ये तो बताओ, मम्मी जी मानेंगी कि नहीं? कहीं ये ना हो कि मुझे अंदर ही ना घुसने दे।
अब ये तुम अपने हिसाब से देख लेना, गलती गलती मान लेना, माफ़ कर देंगी और वो नहीं ऐसा नहीं करेंगी, घुस जाने देंगी घर के अंदर। मैं हूँ थोड़ी, मैं भी हेल्प कर दूंगा, लेकिन दोबारा ऐसी गलती मत करना।
अरे जी नहीं नहीं नहीं, ऐसी गलती नहीं करूँगी अब मैं, एक बार माफ़ कर दें बस। तो ठीक है फिर अब मैं रख रही हूँ, निकल रही हूँ।
ठीक है ठीक है, रखो।
चलो अब मम्मी को बुला लेती हूँ और निकलती हूँ जल्दी। मम्मी आओ, मैं जा रही हूँ। रुको रुको आ रही हूँ, एक मिनट रुको। लो ये साड़ी और हार तुम्हारे लिए लिया था मैंने, इसको लिए जाओ। अरे नहीं मम्मी, मैं कुछ नहीं लेके जाऊंगी, इसकी कोई जरूरत नहीं है। इसका मुझे क्या करना है, ये अपने पास रखो। अरे ये तुम्हारा ही है, ले लो, मैंने तुम्हारे लिए ही बनवाया था। जब नहीं ले रही है तो मम्मी क्यों जबरदस्ती दे रही हो, रखो अपने काम आ जाएंगे। मेरे पास तो वैसे भी कुछ भी नहीं है, मेरे लिए हो जाएगा। हाँ हाँ मम्मी, भाभी बिल्कुल सही कह रही है, भाभी के पास नहीं, भाभी को दे दो। चलो फिर ठीक है, तो मैं इसको अंदर रखा हूँ हार को, फिर आती हूँ तुम्हारी विदाई करने। Okay mummy. मेरी मम्मी, मैं जा रही हूँ आज। बस करो बस, रोया नहीं जाता है, हंस हंस के जाया जाता है, हंसी खुशी। देखो हम तो रो भी नहीं रहे। रो नहीं, अपने घर जा रही हो, कौन दूसरे के घर जा रही हो? हमको देखो हम कैसे हंसी खुशी से रहते हैं। भाभी जो भी कहा सुना हूँ माफ करना। कोई बात नहीं, सब चलता रहता है। तुम आराम से जाओ, अच्छे से रहना, लड़ाई झगड़ा मत करना, हंस खेल के रहना, ठीक है? ठीक है। चलो आओ बिटिया, लेट हो जाओगी वरना। आराम से जाना, ठीक है? ठीक है। चलो आज बिटिया चली गई, अच्छे से रहे आराम से अपने घर में। अब थोड़ी मन को शांति मिली है। आप परेशान मत होइए मम्मी जी, वो अच्छे से रहेंगी।
कहाँ जाना है बहन जी आपको?
पागल बुढ़े सिरी कहेंगे, मैं तुझे बहन जी लग रही हूँ?
सॉरी मैडम जी, आप तो गुस्सा हो गई।
तू चुपचाप गाड़ी चला, मुझे जान जाना होगा, मैं बोल दूंगी वहीं उतार देना, ठीक है?
ठीक है ठीक है। ये मैडम तो ऐसी लग रही है जैसे घर से लड़ाई करके आई हो, खिसियानी बिल्ली एकदम से।
जा तो रही हूँ, पता नहीं मम्मी अंदर घुसने देंगी कि नहीं, पता नहीं क्या होगा क्या नहीं, कुछ समझ में नहीं आ रहा, डर लग रहा है। चलो चली जाती हूँ, जो होगा देखा जाएगा, जाना तो पड़ेगा ही, मायके में गुजारा नहीं है। मम्मी जी पैर छू रहे हैं।
खुश रहो। तुम कहाँ हमारे घर में आ गई? तुमको तो हमारा घर अच्छा नहीं लगता, गरीबों का घर कहाँ से आ गई भटक के?
अरे मम्मी जी माफ कर दो मुझे, बहुत बड़ी गलती हो गई मुझसे, अब ऐसी गलती कभी नहीं होगी। मैं पता है लोगों के बहकावे में आ गई थी, मुझे पता नहीं था कि ससुराल में ये जिंदगी कटनी है, बहुत बड़ी भूल कर बैठी थी, इसलिए मैं माफ माफी के लायक तो नहीं हूँ, फिर भी माफी मांग रही हूँ, अगर हो सके तो माफ कर देना मुझे।
हम कौन होते हैं माफ़ करने वाले? तुमने हमें समझा ही नहीं। अब माफ़ी मांगने से क्या होता है? वैसे हम तुमको अपने घर में नहीं रख पाएंगे, इसके लिए हम खुद तुमसे माफ़ी चाहते हैं। वापस अपने घर लौट जाओ, ठीक है? मेरा बेटा भी रेडी नहीं होगा तुम्हें रखने के लिए, क्या फ़ायदा यहाँ रहने से तुम्हारे?
अरे माँ इसको माफ़ कर दो, इसने मुझसे फ़ोन करके पहले बात की थी तो मैंने ये बोला था कि आ जाओ माँ से बात कर लेना तो माँ तुम्हें माफ़ कर देंगी, तभी आई है ये। अब एक गलती की है इसने तो एक गलती तो सभी को ही माफ़ कर देता, आप भी माफ़ कर दो माँ इसको।
अरे बेटा तू नहीं जानता है, ये त्रिया चरित्र है, ठीक है? इसका कहीं ठिकाना नहीं है, तो ये बहाने बना के फिर आ गई। ये भटका रही है तुमको, समझ नहीं रहे हो। ये ना किसी की नहीं हो सकती है, समझो मेरी बात। इसको दोबारा अपने घर में रख के फिर पछताओगे तुम, इससे अच्छा है वापस कर दो इसको।
ऐसा कुछ नहीं है माँ जी, जो मैंने किया है उसका पश्चाताप कर रही हूँ मैं। इस बार माफ कर दो, दोबारा कोई गलती नहीं करूँगी, सच बता रही हूँ आपको। मनोहर जी मैं आपकी कसम खा के कह रही हूँ, कभी कोई गलती नहीं करूँगी। आप माँ जी को समझाइए ना।
अरे मान भी जाओ माँ।
बेटा हम ही अकेले घर में नहीं है, ठीक है? अगर हम इसकी सास हैं तो हमारी भी सास बैठी है अभी, उनसे बात करनी पड़ेगी। अगर ऐसी कोई बात है तो चलो ठीक है रख लो, लेकिन अभी मैं इजाज़त नहीं दे रही हूँ रहने की। सास से मेरी बात होगी, उनके सामने पूरी बात होगी, इसके बाद ये रह सकती है हमेशा, अगर ये कोई गलती ना करे। और जो हम कहेंगे वो करना पड़ेगा इसको, इसको सारी चीज़ें मंजूर करनी पड़ेंगी, लिख के देना पड़ेगा, बार बार का ड्रामा नहीं होगा। ये सब चीज़ें इसको मंजूर हो तो बता दें।
माँ जी आप जो कहेंगी मैं वो करूँगी, मैं दादी सासू माँ से भी बात कर लूँगी, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, जैसे रखोगे वैसे रह लूँगी, मैं बहुत परेशान हूँ।
माँ जब इतना कह रही है तो रख लो ना।
हाँ ठीक है, रख लेती हूँ, लेकिन कल जब मेरी सास आएंगी ना, उनके सामने पूरी बात होगी, उसके बाद मैं कोई फैसला लूँगी। मैं अकेले कोई फैसला नहीं लूँगी। अभी आ गई है तो रुक सकती है, रुक जाए, कोई दिक्कत नहीं है मुझे।
हे भगवान, इतना सब कुछ करने के बाद तुम फिर वापस आ गई? हे मेरी माँ, वैसे तुम हो बहुत बेशरम।
अरे भाभी जी छोड़ो भी अब, उसने बहुत गलती मानी है मुझसे, तो मैंने ही बोल दिया था कि आ जाओ।
वाह देवर जी वाह, क्या कहना है, आप भी ना इतनी सारी घटिया हरकतें करने के बाद भी इसको आपने माफ कर दिया, बहुत अच्छी बात। माँ जी देख रही हो, देवर जी की बातें सुन रही हैं आप?
हाँ हाँ सब सुन रहे हैं, तुम चुप रहो। जब हम बात कर रहे हैं तो तुम्हें बोलने की ज़रूरत क्या है, बताओ। जाओ अपना काम करो, ज़्यादा बीच बीच ना बोला करो लक्ष्मी, आया समझ में?
वाह देखिए क्या जमाना आ गया है, इतनी घटिया घटिया हरकतें करने के बाद भी देवरानी जी को अम्मा जी ने माफ कर दिया, बहुत सही।
लक्ष्मी बेटा, जब कोई बात पता ना हुआ करे ना पूरी, तो बीच में बोलने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है? हमने कोई माफ़ वाफ नहीं किया उसको। अभी हमारी सास आएंगी, बैठ के बात होगी, स्टाम्प पेपर में लिखा जाएगा, इसके बाद इनको रहने की इजाज़त यहाँ परमानेंट मिलेगी। अभी सिर्फ हम आज इनको रहने दे रहे हैं, कल आ जाएंगी दादी सासू माँ तुम्हारी, तब बात होगी, उसके बाद इनको रहने को मिलेगा। समझ गई तुम?
ठीक है अम्मा जी, लेकिन सोच समझ के रखिएगा, सारा भार हमारे ऊपर मत डाल दीजिएगा कि हाँ वो ये है फलाना ढिकाना, हम गांव के हैं वो शहर की है, ये सब हम नहीं सुनेंगे। यहाँ रहेंगी तो पूरा काम करवाएंगी बराबर से।
अभी तुम चुप रहोगी या नहीं, हमें इतना बता दो। या तुम भी बोलने लगी हो, पर निकल गए हैं तुम्हारे, जो हमारे सामने मुंह चला रही हो।
ठीक है अम्मा जी, हम नहीं कुछ बोल रहे हैं।
हाँ तो ठीक है, जाओ जाओ सुनता बहू, तुम अपने रूम में जाओ, कल बात होगी, आराम करो जाके तुम। और तुम भी जाओ लक्ष्मी, तैयारी भी करो खाना वाना की। सुनता बहू बहुत दूर से चल के आई है, खाना वाना खिला दो, बड़े बाप की बेटी है।
ठीक है अम्मा जी। अम्मा जी आज का खाना हम बना देंगे, अब हमने बहुत अच्छा खाना बनाना सीख लिया है, अब जेठानी जी को परेशान होने की जरूरत नहीं है, अब हम डेली खाना बना लिया करेंगे।
नहीं नहीं सुनता बहू, अभी तुम हमारे घर की मेहमान हो, सारी चीज़ों का फैसला होने के बाद ही तुम खाना वाना बनाओगी, जो भी करोगी, जब तक ही मेरी सासू माँ नहीं आ जाती हैं, ठीक है? अभी तुम कुछ नहीं करोगी, अभी तुम हमारे घर की मेहमान हो, समझ गई?
ठीक है।
अरे माँ जी करने दो ना, क्या प्रॉब्लम है, काम ही तो कर रही है।
जब मैं बात किया करूँ ना, तू बीच में मत बोला कर, बहुत बोलने लग गया है, तेरे भी पर निकल गए हैं क्या?
अरे माँ, मैं तो कह रहा था ऐसा ही मेरे क्या पर निकलेंगे। ठीक है, आपका जो मन करे वो करिए।
जाओ अपना अपना काम करो सब लोग, ठीक है? मुझे अपना काम करने दो।
ठीक है।
ठीक है।